लोगसभाद चुनाव की तैयारियों को लेकर मिशन डिमोलिशने के तहत कॉंग्रिस अपने कुनवे को अधर प्रदेश में लगातार बढ़ा रही है। खास बादश्रीत की आई आपको सुनवाते हैं। मुझे लगता है कि मेरे पार्टी छोड़ने से अखली चादर जी इस बात का एसास करेंगे और जो कमजोरियां पैदा हो गई है उनको दूर करने का प्रयास करेंगे जिसे कि वो बड़ी लड़ाई में मजबुत होकर के भागीदारी कर सकें अपकी पार्टी होगे तो यह भी बात कर वही है वही बात कॉंग्रेस भी कह रही है अब केवल समझ मैंने की बात है कि जो लड़ाई सामपरदाइक शक्तियों से होनी है समझे ने उसमें कोई दिकत नहीं होनी चाहिए और यह जो गठबंदन है यह जंदा की डिमांड है इन निताओं की डिमांड नहीं है मुझे लगता है वो इस बात का एहसास करेंगे पजवादी पाटी कहीं न कहीं आंदोलन प्रदरसन को लेकर जानी जाती है मदब अब कहीं न कहीं ठंडा नजब आती है यही कारण है कि मुझे समझारी पाटी को छोड़ना पड़ा सिधे कॉंग्रेस पदेश अध्यक्स अजवाई से बात करेंगे अजवाई जी आज बड़ी सेध मारी हुई है क्या गए नहीं है मैं हमारे साथ लोग जुड़ रहे हैं परिवार के साथ आ रहे हम सबका स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं और इतने बड़ी हस्ती जिनका एक अपना परिवार दस बार का सांसद रहा निश्चे तोर से ऐसे लोग आ रहे हैं तो इससे कंग्रेस की ताकत का करेंज के कुनबा बढ़ेगा हम सबका स्वागत करते हैं और लोगों से बात चल लए है क्योंकि कहां देखा जा रहा है कॉंग्रेस मिसंड डिमॉलिस के तहत लगतार अलग-अलग दलुस निताओं को अपने साथ जोर वही है कितना मजबूत होगा हुआफया साथ लोग जुण रहे हैं हमारे साथ लोग बात कर रहे हैं कि तमाम इसे भाचपा के नेता हैं तमाम अलग的话 के लोग हैं मेरे साथ संपर्क में है समय आने दिजह अब य आपको और और भी बड़ी ज्वाइनिंग आपके सामने आईगी कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्स अजयरायथ जिनका साफ तौर पे कहना है कि आने वाले समय में और भी दलो के लोग हमसे संपर्ख में है जो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कॉंग्रेस इससे मजबूत होगी वीडियो जॉनलिस्स सिवांसू के साथ मैं विभांसू